हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है अपने YouTube channel AK education point number 1 में। आज हम बात करने वाले हैं कि अपना आधार अपडेट करवाया था तो उसकी स्थिति कहाँ पर है, अभी अपडेट फाइनल कंप्लीट हो गया है या प्रोसेसिंग पे पड़ा हुआ है या रिजेक्ट हो गया है, ये हम कैसे जानेंगे, ये हम अभी आप लोगों को बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने कोई भी ब्राउज़र में, तो उसको ओपन कर लेंगे। वहाँ पर सर्च करना होगा हमें UIDAI। इतना सर्च करने के बाद में इसको थोड़ा हम ऊपर की तरफ बढ़ाएंगे और गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट जो है इसको सेलेक्ट कर लेंगे। इसको सेलेक्ट और अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में ये जो लोगो हमें दिखाई दे रहा है इसको पहले हमें कट करना होगा, अन्यथा हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे इसमें। तो इसको हमें कट कर देना है, इसको ऊपर की तरफ बढ़ा देना है। और जो ये लिखा हुआ है चेक Aadhar update status, तो हमें इसको सेलेक्ट करना है। और यहाँ पर दोस्तों क्या करना है हमें, इंटर इनरोलमेंट ID SRN और URN number हमें यहाँ पर डालना है। तो वो कैसे डालना है ये हम अभी आप लोगों को बताने वाले हैं। दोस्तों जो हमने आधार अपडेट करवाया था तो उसकी हमें एक रसीद मिली थी, तो उसी को हमें यहाँ पर डालना है इनरोलमेंट नंबर। और इनरोलमेंट 14 नंबर का होता है। और उसके बाद में जो डेट एंड टाइम लिखा हुआ है, तो डेट एंड डेट जो डालनी है तो हमें उल्टा डालना है। जैसे हमने कोई भी तारीख ले ली है तो हमें सन 2000 पहले डालना है, उसके बाद में मंथ डालना है, उसके बाद में डेट डालनी है, उल्टा यानी उसका उल्टा डालना है उसी में। और जो टाइम है वो जैसे लिखा हुआ है एकदम, मतलब जैसा जो था टाइम वही सीधा ही डालना है। तो इतना कर चलो हम दोस्तों करते हैं इतने। और हमने दोस्तों कर दिया है। और जो एक इंटर कैप्चा लिखा है इसको हमें सही से डालना है, एकदम बॉक्स में जो दिखाई दे रहा है इसको हमें सही से डालना है। तो हम अपना कैप्चा डालते हैं दोस्तों। और सबमिट कर देना है दोस्तों।
देखिए दोस्तों, हमारा जो हमने अपना आधार अपडेट करवाया था तो वो हमारा आधार कंप्लीट हो चुका है पूरा। तो your Aadhaar has been generated while your Aadhaar is being printed and posted to you, please download e Aadhaar from www.udai.gov.in। तो हमें बोल रहा है कि आधार कार्ड अपना डाउनलोड कर लो, आपका आधार बन गया है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद। अगर आपको थोड़ी सी हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब प्लस लाइक कर दें।